हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का AYfi online classes में। तो दोस्तों आज की क्लास में reasoning के दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। दोस्तों ये reasoning का दोस्तों बीसवां वीडियो है। इससे पहले दोस्तों उन्नीस पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया है। उन सभी का दोस्तों लिंक वीडियो का बटन दे रखा है, या फिर आप चैनल पेज पर जाकर भी देख सकते हैं। दोस्तों सभी क्वेश्चन आपके लिए प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। दोस्तों सभी क्वेश्चनों का आंसर दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। ये क्वेश्चन दोस्तों आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये आपको दे रखे हैं दोस्तों, एसएससी बैंक रेलवे का हो या फिर स्टेट संबंधित एग्जाम हो आपका पुलिस का, या फिर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल जो आने वाला है आपका, या फिर आपका दोस्तों डिफेंस संबंधित एग्जाम, जहाँ पर दोस्तों आपसे reasoning से संबंधित क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम के लिए ये क्लास इंपॉर्टेंट रहने वाली है, आप देख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, सभी का आंसर आपको बारी बारी से देना है दोस्तों। ये क्वेश्चन दोस्तों आपको क्वेश्चन मार्क की जगह पर आपको इस रिक्त पद को आपको पूरा करना है, किस प्रकार से करेंगे याद रखना है। काफ़ी बड़ी संख्या है दोस्तों, इसमें नौ सौ अस्सी संख्या दे रखी है, पॉइंटों में भी संख्या है, दशमलव के अंदर दोस्तों याद रखना है। देखिए समझें इस सवाल को करना किस प्रकार से होगा। तो देखिए दोस्तों याद रखना है नौ सौ अस्सी दोस्तों, नौ सौ अस्सी से तीन सौ बानवे दोस्तों किस प्रकार से आया होगा आपको पता होना चाहिए। नौ सौ अस्सी से दोस्तों तीन सौ बानवे दोस्तों इसे याद रखना है आपको दोस्तों दो बटा फाइव से दो बटा पाँच से इसमें गुना किया होगा। देखिए नौ सौ अस्सी मल्टीप्लाई बाई टू, इससे दोस्तों यदि हम मल्टीप्लाई करें नौ सौ अस्सी का दो से गुना करने पर दोस्तों कितना आता है, जीरो सोलह बटा फाइव दोस्तों इसे करेंगे तो काटने पर दोस्तों आपको तीन सौ बानवे आएगा, याद रखना है। इस प्रकार से यह आया होगा दोस्तों। अब नेक्स्ट वाले में दोस्तों इसमें भी क्या किया है, इसमें दोस्तों आपको सीधा पता चला होगा टू बाई फाइव से इसे दोस्तों दोबारा से इसमें मल्टीप्लाई किया, तीन सौ बानवे का टू बाई फाइव से दोस्तों मल्टीप्लाई करेंगे तो इसे काटेंगे दोस्तों चार अठारह, ये दोस्तों आपको बटा पाँच, पाँच से इसे काटे दोस्तों आपका आएगा एक सौ, यानी कि देखिए पाँच से इसे काटे दोस्तों कितना आएगा, एक बार जाएगा सात में से पाँच बचा दस, तो दोस्तों कितना बचेगा दो, पचम पाँच से पच्चीस, आठ में से पाँच का तीन, पाँच छः के तीस होता है, बटा चार पॉइंट बढ़ा के इसमें जीरो जीरो आगे और बढ़ा दी आठ, इसमें दोस्तों ये एक सौ छप्पन पॉइंट आठ दोस्तों ये इस प्रकार से आया होगा। यह दोस्तों आपकी सीरीज चल रही है। अब यहाँ से आगे दोस्तों जो आपकी इससे आगे जो क्वेश्चन वाले मार्क है उस जगह पे कौन सा आएगा याद रखना दोस्तों। इसमें दोस्तों फिर से इसमें क्या होगा टू बाई फाइव से मल्टीप्लाई, याद रखना एक सौ छप्पन पॉइंट एट गुना में टू बाई फाइव दोस्तों यदि हम इसे करें मल्टीप्लाई करने पर दोस्तों क्या आएगा याद रखना, काटने पर दोस्तों आपका आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा बासठ पॉइंट सेवन टू, यह दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। इनके ऑप्शन नंबर सी में आपको दे रखा दोस्तों। आगे भी सीरीज दोस्तों यही प्रकार से इस प्रकार से चली होगी, टू बाई फाइव से इसमें मल्टीप्लाई किया होगा, इनके ऑप्शन नंबर सी आपका इसमें आंसर सही आंसर हो जाएगा, याद रखना दोस्तों, याद रखना। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न दोस्तों, एक व्यक्ति पूर्व दिशा में सात किमी चलता है, फिर सीधे हाथ में मुड़ करके तीन किमी चलता है, फिर सीधे हाथ पर मुड़ करके ग्यारह किमी चलता था। प्रारंभ के स्थान से इसकी कितनी दूरी है यह आपसे दोस्तों पूछा गया है। तो देखिए इस सवाल को समझेंगे दोस्तों किस प्रकार से सॉल्व करना है। डायरेक्शन से संबंधित दिशा वाला क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए इसमें बोला है एक व्यक्ति पूरब की दिशा में सात किमी चलता है दोस्तों। आपको दिशा को पता होना चाहिए दोस्तों, ये आपकी पूरब है, ये पश्चिम है, उत्तर दक्षिण दोस्तों ये आपकी दिशा है। एक व्यक्ति पूरब दिशा में सात किमी चलता है, इनकी पूरब दिशा दोस्तों किधर होगी आपको दोस्तों ये है, तो ये आपकी पूरब दिशा होगी, याद रखना है। तो पूरब दिशा में दोस्तों आपको याद रखना है, ये आपकी हो गई पूरब दिशा। इसमें दोस्तों यह कितनी सात किमी चला दोस्तों। चलिए चलिए दोस्तों ये आपका हो गया से सात किमी दोस्तों ये चला पूर्व दिशा में, याद रखना है। फिर दोस्तों बोल रहा है वह सीधे हाथ में मुड़ के, आपको सीधा सा दे दिया हाथ, आपको सीधे हाथ पर मुड़ कर इनके राइट हैंड साइड में मुड़ करके तीन किमी वह दोस्तों आगे चलता है। चलिए ये आपका दोस्तों तीन किमी हो गया, यहाँ पर तीन किमी आपका चला। फिर वह दोस्तों दोबारा से सीधे हाथ की तरफ मुड़ करके यानी कि राइट हैंड साइड में मुड़ करके दोस्तों ग्यारह किमी चलता है। ग्यारह किमी का मतलब है दोस्तों यहाँ से ये दोस्तों ये आपका ग्यारह किमी हो गया, ये दोस्तों ग्यारह किमी चलता है। तो अब वह प्रारंभ के स्थान से कितनी दूर है दोस्तों आपसे पूछेगा। अब देखिए दोस्तों आपको याद रखना है इसमें दोस्तों ग्यारह किमी दोस्तों याद रखना है, यहाँ तक तो आपका कितना हो जाएगा, यहाँ तक कितना है सात किमी दे रखा है। यहाँ से आगे दोस्तों सात, ग्यारह में से सात गया तो कितना बचेगा दोस्तों, याद रखना आपका चार किमी दोस्तों आपका ये हो गया, रह गया चार किमी दोस्तों यहाँ पर है। अब दोस्तों यहाँ से यहाँ तक की आपके बीच की प्रारंभ जो आप प्रारंभिक स्थान ये है से स्थान से कितनी दूरी पर है दोस्तों ये आपसे पूछा गया है, आपको बताना है। तो ये दोस्तों ये तीन है तो ये भी आपकी कितनी हो जाएगी, तीन की हो जाएगी। तो चार तीन दे रखा दोस्तों, इसका आपको ज्ञात करनी है। तो इसका आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए दोस्तों। यदि इसको हम मान लें A B C D E, ये पॉइंट मान लें दोस्तों आप, यदि ए डी ई यानी कि ए डी आपसे पूछी गई है तो ए डी बराबर क्या होता है, याद रखना दोस्तों ए डी बराबर में ए डी ए डी स्क्वायर बराबर में क्या होता है दोस्तों, यानी ए डी लिखा रहे हैं तो इसका स्क्वायर को सीधा सा आप इधर ले जाएं, ए डी बराबर में फॉर्मूला आपने देखा होगा दोस्तों, आपको क्या हो जाएगा यानी कि ए ई का स्क्वायर प्लस में डी ई का स्क्वायर दोस्तों याद रखना है, ये दोस्तों होगा। तो ए ई ए ई का स्क्वायर क्या हो जाएगा आपका तीन का स्क्वायर, ए डी बराबर में तीन का स्क्वायर प्लस में चार का स्क्वायर, यह दोस्तों आपका आएगा। ए बराबर में कितना हो जाएगा दोस्तों याद रखना, इनका सॉल्व करेंगे तो पाँच आपका आ जाएगा इसमें, याद रखना दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, पाँच आएगा, क्योंकि तीन का स्क्वायर करने पाएगा नौ और दोस्तों चार का सोलह, सोलह नौ कितना होता है पच्चीस, पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो दोस्तों पाँच आपको इस प्रकार से आया होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर होगा, याद रखना है आपको दोस्तों, निकालना जितना आपको ज्ञान होना चाहिए उसी अनुसार क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़े, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला अब देखिए दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चनों को दोस्तों आपको मैं आपको ट्रिक बता दूं, आपको दोस्तों इन इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको बिल्कुल भी पेन कॉपी का यूज नहीं करना, मौजवानी भी आंसर दे सकते हैं। सबसे पहले मैं दोस्तों आपको बता दूं, इसमें दोस्तों पूछा क्या गया है सबसे अंत में आपसे इन सब में कौन सबसे अधिक लंबा है, यानी कि सबसे अधिक लंबा कौन है उसे आपको ज्ञात करना है। तो देखिए दोस्तों ए बी से लंबा है परंतु सी जितना लंबा नहीं, ये कह रहा है ए बी से लंबा है परंतु सी जितना लंबा नहीं है, तो सी जितना लंबा नहीं तो सी सबसे लंबा हुआ अभी। अब कह रहा है आगे डी ई से लंबा है परंतु बी जितना लंबा नहीं, तो डी से तो अभी भी कौन सा सी ही लंबा है। अब ई एफ से लंबा है परंतु डी जितना लंबा नहीं है, तो दोस्तों यह आपको इसमें सबसे अधिक लंबा कौन जाएगा, सी आपका होगा। आपको सीधा सा पता चला होगा दोस्तों इन सभी में याद रखना है। अब देखिए इसमें देखिए करना किस प्रकार से, यदि समझ नहीं आया है, ए बी से लंबा है। अब देखिए दोस्तों ये आपका हो गया ए, ये आपका दोस्तों हो गया ए, आपका ये हो गया ए है जो बी से लंबा है, चलिए मान लिया, परंतु सी इतना लंबा नहीं है, तो सी जो दोस्तों आपका ए सी, सी सबसे लंबा होगा, ए से भी लंबा, डी ई से लंबा है परंतु बी डी है जो ई से तो लंबा है, डी है जो ई से तो लंबा है परंतु बी जितना लंबा नहीं है, तो बी ऊपर आएगा, डी आपका यहाँ जाएगा और ई आपका यहाँ पर आएगा। अब आगे कह रहा है ई एफ से लंबा है, ई है जो दोस्तों आपका एफ से लंबा है, यानी ई आपका ये होगा, ये एफ से लंबा है परंतु डी जितना लंबा नहीं, बिल्कुल सही है, तो ई के नीचे दोस्तों आएगा कौन सा, एफ आपका आ जाएगा। अब इसमें पूछा गया इन सब में कौन सबसे अधिक लंबा है, तो सबसे अधिक लंबा कौन हो जाएगा दोस्तों, सी आपका रहा है। बेसिक से आप इस प्रकार से कर सकते हैं, या फिर आप मुजवानी करें, जो सबसे लंबा पूछा गया उसे छांटते चलें, वहाँ पर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हम बी में आपको दे रखा है, बी ऑप्शन आपका राइट से हो जाएगा, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न है, छह मित्र दे रखे हैं दोस्तों A B C D E, E F केंद्र की ओर मुख करके गोलाकार बैठे हैं दोस्तों। चलिए इन्हें दोस्तों हम गोलाकार में बैठा लेते हैं। सबसे पहले तो ये हो गया दोस्तों, मुख करके गोलाकार बैठे हैं, एफ ए के ठीक बाएं बैठा है, यानी कि एफ है जो ए के ठीक बाएं दोस्तों कहा जाएगा इधर साइड में दोस्तों याद रखना है। ये दोस्तों मान के चलें ए आपका ये हो गया, इसके ठीक बाएं पे बैठा दोस्तों एफ, तथा बी ई के सामने बैठा है। बी है दोस्तों याद रखना, बी और ई दोस्तों आमने सामने हैं, याद रखना है। बी इधर भी हो सकता है और दोस्तों ई इधर भी हो सकता है, यानी कि हम इन्हें दोस्तों बैठा लें हम, चलिए मान के चलें यहाँ पर दोस्तों बी इधर भी हो सकता है, ई इधर भी, ई इधर भी हो सकता है दोस्तों, और आपका बी भी हो सकता है। अब आगे दे रहा है ए और डी एक दूसरे के सामने बैठे हैं। ए तो दोस्तों हमको फिक्स पता है, ए यहाँ पर है, तो इसके सामने दोस्तों कौन बैठेगा, डी। कह रहा सवाल में ए और डी एक दूसरे के सामने बैठे हैं, तो एफ किसके सामने बैठा है। अब दोस्तों देखिए कौन बचा है दोस्तों इसमें से, सी आपका और बचा है, सी आपका दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा, याद रखना सी आपको दोस्तों यहाँ पर होगा। अब पूछा गया है एफ के सामने कौन बैठा है, एफ ये दे रखा दोस्तों, बी और ए तो दोस्तों आमने सामने हो गए, ए और डी आमने सामने दे रखे हैं सवाल में, तो बचा कौन, एफ और सी। एफ और सी दोस्तों एफ के सामने कौन बैठा है, सी बैठा है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस प्रश्न का आंसर। इनके सी एफ के सामने बैठा है, इनके एफ के सामने कौन है, सी आपका बैठा है दोस्तों, याद रखना है। चलिए आगे बढ़ें, समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन है, प्रश्न समीकरण में उपयुक्त चिन्ह का क्या होने चाहिए। दोस्तों ये समीकरण दे रखा है पंद्रह पाँच तीन पच्चीस। दोस्तों यह समीकरण आपके सामने दे रखा है, इसमें दोस्तों उपयुक्त चिन्ह क्या होंगे जो आपके इसमें सवाल को पूरा करेंगे। चलिए इसमें दोस्तों सबसे पहले आप देखते हैं फर्स्ट नंबर ऑप्शन को, इनके पंद्रह बराबर में दोस्तों यदि हम पंद्रह बराबर पाँच प्लस में तीन गुना पच्चीस करेंगे दोस्तों आपको सीधा सा दिखाई दे रहा होगा, बराबर में आपका बिल्कुल नहीं आएगा, याद रखना दोस्तों। अब इसमें करना किस प्रकार से वो समझें, तो देखिए इसे करने के दोस्तों सेकंड ऑप्शन है, इसमें दोस्तों अप्लाई करके देखते हैं सेकंड नंबर के ऑप्शन में दोस्तों, यानी कि पंद्रह गुना में देख आगे दे रखा है दोस्तों गुना में, फिर आएगा पाँच, फिर दोस्तों भाग दे रखा है, भाग को सीधा हम भाग तीन बराबर में पच्चीस, यह आपको दे रखा है दोस्तों। अब इसे दोस्तों पंद्रह गुना में इसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, भाग वाली संख्या को पाँच बटा तीन, कोई प्रॉब्लम है नहीं। अगर चलिए इसे तीन से पाँच बार बटा पाँच गुना पाँच करने पर कितना आएगा दोस्तों, पच्चीस बराबर में पच्चीस भी है, बिल्कुल आपका सही है, इनके ऑप्शन नंबर भी आपका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, ये आपका समीकरण, इसमें दोस्तों आपको इस क्वेश्चन मार्क वाली जगह पर कौन सा आएगा यह आपको ज्ञात करना है। तो देखिए इस प्रकार के सवालों में दोस्तों आपको याद रखना है, इसमें दोस्तों बड़े भी दे रखे हैं दोनों साइड में, छोटे भी दे रखे हैं। तो इसको करने के लिए दोस्तों आपको आपको क्या करना होगा, देखिए समझें इसमें किया क्या होगा दोस्तों, याद रखना है। इसमें दोस्तों देखिए सबसे पहले आपको दे रखा है अठारह, इसमें पहली वाली दोस्तों ये है, इसको हम देखते हैं तो अठारह इसमें किया किस प्रकार से वो प्लस दोस्तों करके देखते हैं, छः छः माइनस तीन दोस्तों, अठारह में से तीन गया, छः में से तीन गया दोस्तों कितना बचेगा आपका, बच जाएगा छः में से तीन बचा तीन बराबर में कितना जाएगा इक्कीस। मान ले दोस्तों ये इस प्रकार से इक्कीस आया होगा। अब आगे वाले में देखें दोस्तों, ये नेक्स्ट वाले दूसरे नंबर का दे रखा है, इसमें इक्कीस प्लस में छः नौ माइनस चार बराबर में क्या होगा, नौ में से चार गया जो कितना बचता है पाँच, इक्कीस प्लस पाँच बराबर कितना हो जाता है छब्बीस आपका, ये इस प्रकार से बिल्कुल। अब नेक्स्ट वाले में देखते हैं दोस्तों अंत में, इसमें दोस्तों ये, ये तीसरे वाली है जो, इसमें दोस्तों किस प्रकार से क्या होगा चौबीस प्लस में तीन, तो इसे किस प्रकार से कहते हैं चौबीस प्लस में आठ माइनस तीन किया होगा दोस्तों, ये इसमें से इस प्रकार से क्या होगा बराबर तीन करने पर क्या होगा आठ में से तीन गए जो कितना बचेगा दोस्तों पाँच, पाँच और चार कितना होता है नौ, यानी कि उनतीस आपका इस प्रश्न का आंसर आएगा। उनतीस किस ऑप्शन में, ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा, याद रखना दोस्तों ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा सही आंसर इस प्रश्न का। चलिए समझ में आ गया होगा, अगले क्वेश्चन को बढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रश्न दोस्तों, नीचे दिए गए शब्दों को सार्थक अनुक्रम में व्यवस्थित करना है। इस प्रकार से भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिला है दोस्तों, काफ़ी बार पूछा भी गया है। तो इसका आंसर क्या हुआ? तो देखिए दोस्तों, आपने साइंस पढ़ा होगा, साइंस अगर आपने दोस्तों पढ़ा है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर आप आसानी से दे सकते हैं। तो देखिए समझें, इसमें दोस्तों सबसे पहले क्या आएगा, इन छहों में से दोस्तों याद रखना सबसे पहले आपका क्या होता है दोस्तों, मुख। सबसे ऊपर क्या होता है याद रखना दोस्तों, मुख होगा सबसे ऊपर, सबसे ऊपर क्या होगा, मुख होगा। उसके बाद दोस्तों क्या आती है, ग्रसिका या, या फिर ग्रास नलिका, सिक्स नंबर का ही आएगा, फर्स्ट नंबर पर, सेकंड नंबर पर आएगा ये। उसके बाद दोस्तों क्या आएगा आपका, अमास आता है, पेट आता है। उसके बाद में याद रखना पेट आएगा। उसके बाद में दोस्तों याद रखना पाँचवें नंबर का ये आपका पेट हो गया। अब उसके बाद में दोस्तों क्या आएगा आपकी छोटी छोटी आंत, ये दोस्तों फोर्थ नंबर पर आएगी, यानी कि तीसरे नंबर हो गए। अब इसके बाद में दोस्तों आपका आएगा बड़ी आंत, छोटी आंत के बाद कौन सी आती है, बड़ी आंत आती है, तो पाँचवें नंबर पर दे रखे दोस्तों, फर्स्ट नंबर पर ये आ गया। अब इसके बाद दोस्तों अंत में बचा दोस्तों आपका मलाश होता है सिक्स नंबर पर, तो सेकंड नंबर पर चार छः पाँच तीन एक दो किसमें दोस्तों, चार छः पाँच तीन एक दो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रश्न का आंसर याद रखना है, डी ऑप्शन आपका सही होगा, याद रखेंगे दोस्तों। इस प्रकार से आपको याद रखना है, साइंस का आपको पता है तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है कथन और निष्कर्ष का जो क्वेश्चन है दोस्तों, इस प्रश्न को आपको सॉल्व करना है, किस प्रकार से करेंगे। देखिए कथन दे रखे हैं दोस्तों और आपके सामने निष्कर्ष दिया होगा, इनमें आपको याद रखना है। कथन दे रखा दोस्तों कुछ बेंचेस चाबियां हैं। चलिए दोस्तों आपको डायग्राम बना देते हैं। कुछ बेंचेस चाबियां दोस्तों मान लेते हैं हम, ये आपका बेंच हो गई दोस्तों, आपके कुछ बेंचेस आपका चाबियां हैं, ये दोस्तों क्या हो गई, चाबियां हो गई। चलिए मान लिया कुछ हो गया। सभी बक्से ऑटो हैं, ऑटो हैं, सभी बक्से ऑटो हैं। तो दोस्तों ऑटो के अंदर ये ऑटो होगा के अंदर दोस्तों बक्से आएंगे, सभी बक्से ऑटो हैं। चलिए सभी कलम बेंचेस हैं, यानी कि बेंचेस दोस्तों ये देखिए सभी कलम बेंचेस हैं। अब इसमें दोस्तों आपको कन्फ्यूजन वाला बनेगा, या तो दोस्तों ये इसमें डायग्राम हो सकता है सभी कलम बेंचेस हैं, ये एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करेगा किसे सही मानता है। सभी कलम बेंचेस हैं, यानी कि आपका ये भी हो सकता है डायग्राम, यानी कि सभी कलम ये हो गई बेंचेस हैं, या फिर दोस्तों आपका हो सकता है कुछ इसमें से ले ले तब जाके दोस्तों आपको इसमें कलमों को दे। हम मान लेते हैं दोस्तों हमारे अनुसार दोस्तों इसमें दो डायग्राम बनेंगे, ये हमने मान लिया सभी कलम बेंचेस हैं, सवाल में नहीं कहा क्योंकि चाबियां होंगी। अब ये दोस्तों आपको निष्कर्ष आपके सामने दे रखे हैं, निष्कर्ष हैं कुछ बेंचेस बक्से हैं, आपको दे रखा है कुछ बेंचेस दोस्तों ये दे रखा है बक्से हैं, कुछ बेंचेस बेंचेस ये रहे दोस्तों बक्से यहाँ पर हैं, इनका मेल तो आपको दे रखा है दोस्तों, यह ऑप्शन भी आपका क्या होगा गलत होगा, हम नहीं कह सकते। कोई कलम ऑटो नहीं, कोई भी कलम ऑटो नहीं हम नहीं कह सकते दोस्तों, कलम ऑटो भी हो, हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती, दोनों भी इसमें पॉसिबिलिटी बनेगी दोस्तों, याद रखना यह भी ऑप्शन आपका गलत होगा। अब आगे दे रखा दोस्तों कुछ बक्से बेंचेस हैं, बक्से आपके दे, दे रखे और दोस्तों बेंचेस दे रखे, हमने कह सकते हैं दोस्तों कुछ बक्से बेंचेस हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, एक कन्फ्यूजन में है, इसमें क्लियर हमको नहीं दिया है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका कौन सा हो जाएगा, तीनों में से एक भी सही नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए आपको याद रखना है, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा आपका, याद रखें दोस्तों। चलिए दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। वीडियो को सभी लाइक करें दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो को नहीं देखा तो वीडियो को लिंक जो है आई बटन दे रखा है, जाकर जरूर देखना है वीडियो के में, या फिर आप चैनल पेज पर जाकर भी देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।